नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज हम लोग बात करेंगे Jio cinema को आखिर टाटा IPL 2023 को फ्री में दिखाने की क्या ज़रूरत पड़ी। तो देखिए, सबसे पहले ये समझो कि Jio cinema के आने से पहले 2017 से 2022 तक के टीवी और डिजिटल स्ट्रीमिंग राइट्स दोनों को मिलाकर सोलह करोड़ की डील हुई थी। लेकिन Jio cinema के आने के बाद Jio ने सिर्फ डिजिटल स्ट्रीमिंग राइट्स को ही तेईस हज़ार सात सौ अट्ठावन करोड़ में खरीदा। अब इससे क्या हुआ कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार को भी तेईस हज़ार पाँच सौ सत्तावन करोड़ रुपए खर्च करने पड़े, यानी कि जो स्टार स्पोर्ट्स का नेटवर्क है। तो जो डिजिटल स्ट्रीमिंग राइट थे वो तो Jio cinema के पास चले गए, लेकिन TV streaming right Star Sport के पास चले गए। तो दोनों की जो टोटल डील हुई है वो सैंतालीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा की हो गई, जो कि टोटल सोलह सौ करोड़ की हुआ करती थी। अब दूसरा कि सबसे बड़ा सवाल ये कि जब तेईस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर करोड़ रुपए खर्च करने के बाद भी आखिर फ्री में दिखाने की क्या ज़रूरत है, तो इसको समझने के लिए कुछ पॉइंट समझते हैं। सबसे पहले Jio cinema अभी सिर्फ यूजर्स को अपने प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करने का प्रयास कर रहा है, क्योंकि Jio cinema एक अभी नया प्लेटफॉर्म है और डिज्नी प्लस हॉटस्टार बहुत ही पुराना प्लेटफॉर्म है और स्पोर्ट्स के मामले में सभी को मालूम भी है, बहुत ही चर्चित प्लेटफॉर्म है। तो जब Jio cinema पे इस बार जब फ्री दिखाया जाएगा तो इससे कि यूजर्स ज़्यादा इकट्ठे होंगे। उसके बाद IPL एक बहुत ही पसंदीदा क्रिकेट लीग है, जो कि क्रिकेट फैंस बहुत ही IPL को पसंद करते हैं। इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा क्रिकेट लीग में IPL ही है, जिससे करोड़ों लोग एक साथ जुड़ते हैं। तो जब एक साथ करोड़ों लोग जुड़ेंगे तो इससे ऐप की परफॉर्मेंस का भी पता चलेगा कि ऐप में कोई इतना ज़्यादा जब यूज़र वॉल्यूम आ रहा है तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो इसको सुधारा भी जा सकता है। अगर शुरुआत में ही प्रीमियम कर दिया और अगर कोई प्रॉब्लम आई तो इससे कस्टमर बेस आगे आने वाले समय में अगले IPL में कस्टमर बेस हटने का भी चांस रहता है। क्योंकि डिज्नी प्लस हॉटस्टार ऑलरेडी एक बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म था स्पोर्ट्स का और है भी, जो कि बहुत ही ज़्यादा यूजर्स को एक साथ मैच दिखाने के लिए कैपेबल है। लेकिन Jio एक तरह से इस पे भी टेस्टिंग कर रहा है। ये तो बात यहाँ तक हो गई, लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह है कि अगर Jio बिल्कुल फ्री में दिखा रहा है तो क्या हकीकत में नुकसान में दिखा रहा है या इससे भी कुछ इसको बेनिफिट है या कहीं से कुछ पैसा कमा रहा है। तो इसको समझो। सबसे पहला अभी इनका जो प्रमुख सोर्स है वो है एडवर्टाइजर्स। देखो, Jio cinema जो ऐप है उस पर एडवर्टाइजर से अभी पैसा आ रहा है।
ओवर ख़त्म हुआ, इसके बाद जो ऐड आता है वो एडवर्टाइजर्स जुड़े हुए हैं। उसके बाद स्ट्रेटजिक टाइम आउट हुआ, उसके बाद जो ऐड आया, तो ये सब जो एडवर्टाइजर्स हैं इनके थ्रू पैसा आया। Jio ने ऐसा बताया है कि IPL 2023 के लिए टोटल 500 एडवर्टाइजर्स रजिस्टर हुए हैं। अब आप खुद समझो कि अगर एक एडवर्टाइज़र लाखों रुपए में भी अगर देता है पैसा एक एडवर्टाइज का, तो अगर 500 एडवर्टाइज़र हैं तो कितना करोड़ रुपए सिर्फ एडवर्टाइजिंग से ही Jio के पास पहुँच गया। दूसरा सोर्स है डेटा। देखो, डिजिटल स्ट्रीमिंग अगर हो रही है तो जाहिर सी बात है कि डेटा की ज़रूरत पड़नी है। अब चूँकि ये जो Jio cinema जो ऐप है, इस पर आप मैक्सिमम 4K quality में भी देख सकते हैं। तो जब 4K quality में आप देखोगे तो ज़्यादा डेटा की ज़रूरत पड़ेगी। अब 4K अगर अवेलेबल है तो कम क्वालिटी में कोई देखना पसंद नहीं करेगा। अब मोबाइल में जो प्लान है एक जी बी, दो जी बी, तीन जी बी तक मैक्सिमम रहते हैं, लेकिन अगर मैच चलेगा तो चार घंटे तीन घंटे का मैच रहता ही है। अब ये समझो 360 पिक्सल की क्वालिटी पे अगर आप देख रहे हो तो point three G B per hour जाएगा। अगर 720 पिक्सल पे देख रहे हो तो वन जी बी पर आवर जाएगा, और अगर आपने चार घंटे देखा तो चार जी बी, यानी कि अगर दो जी बी तीन जी बी का भी प्लान अगर आपके पास है तो तब भी आपको डेटा एड ऑन करना पड़ेगा। उसके बाद 1080 पिक्सल पे अगर आप देख रहे हो तो आपका तीन जी बी पर आवर जाएगा, और अगर आपने फोर के स्टार्ट कर दिया तो आपका सेवन जी बी पर आवर जाएगा, यानी कि बीस जी बी से भी प्लस डेटा की एक मैच सिर्फ आपको देखने की रिक्वायरमेंट होगी। अब आपने डेटा ऐड ऑन किया तो जाहिर सी बात है कि छः रुपये पर जी बी का डेटा ऐड ऑन है, तो वो भी पैसा किसके पास पहुंचा? Jio के पास पहुंचा। अगर आपने Jio फाइबर लगवाया हुआ है तो भी आपको रिचार्ज कराना पड़ रहा है, नहीं लगवाया नया कनेक्शन लिया तो भी आपको पैसा खर्च करना पड़ रहा है। तो कहीं से भी इधर उधर से समझो कि डेटा खरीदने के लिए भी आपको Jio को पैसा देना ही है। तो ये तो हुआ डेटा से इनको फ़ायदा। उसके बाद स्पॉन्सरशिप, जो कि तीसरा प्रमुख सोर्स है। देखो, टाटा IPL देख रहे होगे इस बार की टाटा IPL है, इससे पहले वाला भी टाटा IPL था और उससे पहले वीवो IPL था। तो जो IPL के आगे सिर्फ टाटा और वीवो लिखने के लिए जो पैसा है, यही स्पॉन्सरशिप का पैसा। और टाटा ने इसके लिए दो साल के लिए 670 करोड़ रुपए खर्च किया है वीवो को रिप्लेस करने के लिए। इसके अलावा आप देखिए Upstox, Dream Eleven, Saudi Tourism, CRED, RuPay, Paytm, CEAT, Aramco, इसमें ऑफिशियल स्पॉन्सरशिप भी हैं, उसके बाद आपके अंपायर स्पॉन्सरशिप भी हैं। इस तरह के तमाम स्पॉन्सरशिप को अगर देखें तो इतनी कंपनियों के स्पॉन्सरशिप भी इससे भी करोड़ों रुपए का बिजनेस पहुंचा। उसके बाद चौथा है सब्सक्रिप्शन। अब आप सोच रहे होंगे सब्सक्रिप्शन तो है ही नहीं, लेकिन सब्सक्रिप्शन क्यों बता रहे? तो सुनो भैया, सब्सक्रिप्शन अभी नहीं है, लेकिन पाँच साल के लिए ये डील हुई है इतनी। तो आगे आने वाले समय में सब्सक्रिप्शन बेस पे लेंगे ही लेंगे पैसा। अगर आगे से सब्सक्रिप्शन पे लेना स्टार्ट कर दिया तो पहला एडवर्टाइज़र, दूसरा डेटा, तीसरा स्पॉन्सरशिप, ये तो चल ही रहा था, इससे करोड़ों आ ही रहा था। लेकिन मुख्य जो है सब्सक्रिप्शन, जैसा कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार अब तक हमसे सब्सक्रिप्शन लेता चला आ रहा है, तो ये भी जब आगे स्टार्ट कर देंगे तो ये पूरा एक चार सोर्सेज इनके हो जाएंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Keep connected, subscribe my channel. नमस्ते।